प्रिय मित्रों को नमस्कार। आज मैं आप लोगों के बीच में अपनी एक कविता के साथ उपस्थित हूँ। इस कविता का शीर्षक है, सत्य बजता है। <clears throat> सत्य बजता है। और मेरा ये मानना है कि सत्य को शब्द नहीं दिए जा सकते। सत्य की अंतिम अभिव्यक्ति नहीं हो सकती। सत्य अनभिव्यक्त होता है, लेकिन सत्य महसूस होता है। सत्य बरसता भी है और सत्य बजता भी है। सत्य रिश्ता भी है और सत्य बहता भी है। तो हमने इस कविता का शीर्षक दिया है, सत्य बजता है। देखिए ये कविता कैसी है सत्य के बारे में। न जाने कितने अनमोल सत्य बज रहे हैं सृष्टि में, जिन्हें देख नहीं पाता, छू नहीं पाता, जिसकी पदचाप सुनता हूँ निरंतर, जिसका अर्थ गूंजता रहता है भीतर, रंगों के दायरे से बाहर है जिसका रंग, मन ही बोझता है जिसके स्वाद का सुख, निःशब्द कर देता है जिसकी आभा का जादू, दिल के दरवाजे पर देते हैं दस्तक, बुलाते हैं, डांट डपट कर उठाते हैं, अंग प्रत्यंग आंदोलित करते हुए आत्मा में बिजली की तरह चमक कर न जाने कहाँ गायब हो जाते हैं। सत्य। हंसता हूँ आँखों के अंधेपन पर, अपने ही आँखों के अंधेपन पर हंसने का मन करता है। हंसता हूँ आँखों के अंधेपन पर, बुद्धि पर रोने का मन करता है। यंत्रवत धड़कते मांस के टुकड़े का क्या करूँ, खाली और खोखला हूँ, मरा हुआ बेतरह। लो छीन लो मेरा सुख, छीन लो चैन और सुकून, राख कर दो डिग्रियाँ, जला डालो सफलताएँ, जितना चाहे नकार दो मुझे, बस छक कर पी लेने दो अनंत अलक्षित मर्म। जी भर कर जी लेने दो मौन सत्ता का रहस्य, तनिक गुनगुनाने दो न सृष्टि का संगीत। मुझे सुनने दो बजते हुए सत्य, फिर चाहे मिटा दो मेरी पहचान, चाहे तो ले लो आगे कोई शब्द नहीं। तो प्रिय मित्रों, इस कविता के साथ मैं यह आपके बीच में बताना चाहता हूँ कि 9 फरवरी से पुस्तक मेला, विश्व पुस्तक मेला प्रगति मैदान में आरंभ हो रहा है। इस बार इस मेले में मेरा आना संभव नहीं लग रहा। संभव नहीं लग रहा, ये कहना ठीक नहीं होगा, मैं नहीं आ पाऊँगा पुस्तक मेले में। लेकिन विगत दो दशकों में हमारी पुस्तकें प्रकाशित हुई हैं अलग अलग प्रकाशकों से। अब तक हमारी सत्रह पुस्तकें अलग अलग विधाओं में प्रकाशित हो चुकी हैं। आलोचना विधा में, काव्य काव्य विधा में और कथा विधा में भी मेरी पुस्तकें हैं। आलोचना विधा में मेरी दस पुस्तकें प्रकाशित हैं, मेरी चार काव्य संग्रह प्रकाशित हैं और दो कहानी संकलन भी प्रकाशित हो चुके हैं। तो ये हमारी पुस्तकें विश्व पुस्तक मेला के दौरान आपको दिखाई पड़ेंगी। जो हमारे मित्र, जो साहित्य प्रेमी या जो हमको पढ़ते हैं, जो लंबे समय से हमारे शब्दों के साक्षी हैं, अगर वो हमारी किताबें पुस्तक मेले में जाकर देखना, पढ़ना, खरीदना चाहें तो मैं बताना चाहता हूँ कि शिल्पायन प्रकाशन से मेरी दो पुस्तकें प्रकाशित हो चुकी हैं। शिल्पायन प्रकाशन से जो पहली पुस्तक आई वो है देसी पहाड़ परदेसी लोग, जो कि आलोचना की पुस्तक है, और दूसरी पुस्तक है शिल्पायन प्रकाशन से बीच बाजार में साहित्य। ये दो पुस्तकें शिल्पायन से हैं। आलोचना की ही मेरी एक पुस्तक भारतीय ज्ञानपीठ से प्रकाशित है, कविता की समकालीन संस्कृति। अब वह प्रतिष्ठित प्रकाशक वाणी प्रकाशन के स्टॉल पर उपलब्ध होगी। जो मित्र आप चाहें वे कविता की समकालीन संस्कृत पुस्तक को वाणी प्रकाशन के स्टॉल से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, खरीद सकते हैं। कथा विधा में मेरी दो पुस्तकें हैं, कहानी संकलन है दोनों, जिसमें मेरी पहली पुस्तक, किसी भी विधा में मेरी जो पहली पुस्तक थी वो कहानी संकलन ही था। और फिर एक दिन वह इंद्रप्रस्थ प्रकाशन नई दिल्ली से प्रकाशित हुई है। हालांकि वो बहुत पुरानी हो चुकी है, दो दशक लगभग हो चुके हैं उस पुस्तक को प्रकाशित हुए, फिर भी संभवतः वह पुस्तक इंद्रप्रस्थ प्रकाशन पर उपलब्ध हो, उसको आप देख सकते हैं। और फिर एक दिन और साहित्य भंडार जो कि इलाहाबाद का प्रकाशन है, वहाँ से मेरा दूसरा कहानी संकलन प्रकाशित हुआ, 24 किलो का भूत, ये भी कहानी संकलन है।
इसके अलावा नेशनल पब्लिशिंग हाउस से मेरी आलोचना की एक पुस्तक प्रकाशित हुई, सृजन की 21वीं सदी, और नेशनल पब्लिशिंग हाउस से ही मेरा काव्य संकलन प्रकाशित हुआ, बूंद बूंद रोती नदी। ये दो पुस्तकें नेशनल पब्लिशिंग हाउस से आई हैं, सृजन की इक्कीसवीं सदी और बूंद बूंद रोती नदी। और अभी भी सूचना मिली है कि हमारे आत्मीय प्रकाशक अनामिका प्रकाशन पुस्तक मेले में उपस्थिति रहेगी इस प्रकाशन की। अनामिका प्रकाशन से मेरी चार पुस्तकें प्रकाशित हुई हैं। मैं सूचना के तौर पर बताते हुए खुशी का अनुभव कर रहा हूँ कि अनामिका प्रकाशन से मेरी शायद सबसे अधिक पुस्तकें प्रकाशित हुई हैं। इसमें से जो पहला, पहली कृति है, पहली पुस्तक है, वो है आ,